Good morning my dear students. Welcome to Unique Edu Center. Today we will study chapter 1 of class 5, that is growing plants. In this chapter we will study about the reproductions, how a plant grow from a seeds, and, and then we will study about the seed dispersals, and at last we will study about some agricultural practice. Agricultural practice में हम लोग ये सीखेंगे कि कैसे फील्ड को तैयार किया जाता है और किस तरीके से क्रॉप को एक फील्ड में उगाए जाते हैं। तो चलिए चैप्टर को स्टार्ट करते हैं, Growing plants. जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा, एक चैप्टर है Growing plants, और हम लोग नेक्स्ट स्लाइड की तरफ बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट स्लाइड में सबसे पहला जो टॉपिक आता है हमारा reproduction. चलिए मैं आपसे क्वेश्चन पूछता हूं कि reproduction क्या होता है, आप reproduction से क्या समझते हैं? reproduction का मतलब होता है कि सेम तरह के, एक ही तरह के एक नए ऑर्गेनिज्म को बर्थ करना, एक नए ऑर्गेनिज्म को जन्म देना। जैसे एक कैट एक किटन्स को जन्म देती है तो वो किटन बिल्कुल सेम टू सेम उस कैट की तरह ही होती है, है ना। तो सेम तरह के एक ही जैसे नए ऑर्गेनिज्म को बर्थ करना, जन्म देना क्या कहलाता है? reproduction कहलाता है। Reproduction is just the process through which an organism give birth to the new organism of the same kind. अच्छा चलिए, ये तो बात होगी ऑर्गेनिज्म की। अब ऑर्गेनिज्म में हमने plants भी पढ़े थे, लिविंग ऑर्गेनिज्म एनिमल्स भी हैं और लिविंग ऑर्गेनिज्म plants भी हैं। पर वेज ऑफ reproduction अगर मैं बात करूं एनिमल्स की, not about the plants, but अगर वेज ऑफ reproduction एनिमल की ही बात करूं तो एनिमल भी अलग-अलग तरीके से reproduction करते हैं। क्या बर्ड्स और एक, अगर मैं एग्जांपल ले लूँ एक बर्ड्स की और मैं एग्जांपल ले लूँ एक कैट की, तो क्या एक कैट और एक बर्ड सेम तरह से reproduction करते हैं? नहीं, सेम तरह से reproduction नहीं करते हैं। एक बर्ड्स एक एक को जन्म देती है, एक अंडा देती है, and at the same time एक कैट सीधा डायरेक्टली एक किटन को बर्थ करती है, एक, अ, सीधा give birth to a baby, baby को जन्म देती है, है ना। तो उसी तरीके से जिस तरीके से एनिमल के अंदर वेज ऑफ reproduction अलग-अलग है, कुछ अंडे देते हैं और कुछ जो होते हैं डायरेक्ट बेबीज को जन्म दे देते हैं, ठीक in the same way plants भी अलग-अलग तरीके से रिप्रोड्यूस करते हैं। So in this chapter we will study how plants reproduce by different methods. अलग-अलग मेथड से plant कैसे रिप्रोड्यूस करते हैं, इसी चीज के बारे में इस चैप्टर में पढ़ेंगे। आइए यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल दिया हुआ है। All living organism reproduce but the ways of reproduction, हाँ हाँ हाँ, वेज ऑफ reproduction हर एक लिविंग ऑर्गेनिज्म में अलग होगा। जैसे a dog give birth to the puppies, एक डॉग पपीज को जन्म देते हैं, है ना। At the same time birds हो गए, स्नेक्स हो गए, दे लेज एग्स, है ना। तो जो बेबीज को जन्म देते हैं उन्हें क्या कहते हैं? अच्छा, एक पहले भी पढ़े हो गए इसे, तो जो बेबीज को जन्म देते हैं उन्हें मैमल्स कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मैमल्स कहा जाता है।
चलिए हम बात करते हैं यहाँ पे plant की नहीं, हम बात करते हैं यहाँ पे एनिमल्स की, क्योंकि, अ, सॉरी, अ, एनिमल्स की नहीं बात करते हम लोग, यहाँ पे बात करते हैं plants की। इस चैप्टर में हमें पढ़ना है कि plants कैसे अलग-अलग तरीके से रिप्रोड्यूस करते हैं। यहाँ पे देखो बहुत सारे plants दिख रहे होंगे और हर एक plant का reproduction हो रहा है। एक छोटा सा plant है, धीरे-धीरे बड़ा होकर के बड़ा सा plant बन जाएगा, है ना। आइए नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं कि, अ, क्या है reproduction के बारे में इन मोर डिटेल, ठीक है। नेक्स्ट स्लाइड में हमारे पास कहता है क्या, हाँ, इस फिगर को ऑब्जर्व करिए और इसे फील कीजिए एक बार। इस फिगर को ऑब्जर्व करेंगे तो देखिए कुछ plants जो होते हैं सीड्स के थ्रू रिप्रोड्यूस करते हैं। जैसे यहाँ पे एक सीड है और एक सीड नए plants में ग्रो कर रहा है, है ना। कुछ plants जो होते हैं बर्ड्स के थ्रू रिप्रोड्यूस करते हैं, सो स्पोर्ट्स के थ्रू रिप्रोड्यूस करते हैं। जैसे यहाँ पे स्पोर्ट्स उड़ रहे हैं हवा में और ये जा करके नए plants को रिप्रोड्यूस करवाएंगे। और कुछ plants जो होता है स्टीम्स के थ्रू भी रिप्रोड्यूस करता है या रूट्स के थ्रू भी रिप्रोड्यूस करता है, इंटरनल रूट्स या स्टीम्स जो होता है। जैसे आलू देखिए कि इंटरनल स्टीम्स के थ्रू एक बर्ड्स निकलता है, आलू का आँख होता है, उस आँख के थ्रू आलू रिप्रोड्यूस करता है। तो उसी तरीके से यहाँ पे इस फिगर में हम लोग ये देख रहे हैं कि अलग-अलग plant अलग-अलग तरीके से रिप्रोड्यूस कर सकता है। There are many methods to reproduce in the plants. Plant के अंदर रिप्रोड्यूस करने के बहुत सारे मेथड्स हैं। चलिए अगले स्लाइड में देखते हैं कि अगले स्लाइड में क्या है हमारे पास। अगले स्लाइड में है reproduction फ्रॉम द सीड्स। अगर मैं हमने देखा था वहाँ पे सीड्स, तो सीड्स के थ्रू कैसे reproduction होता है। आइए, तो अगर सीड्स के थ्रू बात करें तो लगभग लगभग हर एक plants के पास फ्लावर तो होता ही है, है ना। और ये भी हमें पता है कि वो फ्लावर धीरे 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 वो फ्लावर क्या चीज़ में चेंज हो जाता है, फ्रूट्स में। वेरी गुड, क्या चीज़ में चेंज हो जाता है, तो फ्रूट्स में चेंज हो जाता है। तो हर एक plants के पास फ्लावर होते हैं and every flower just converted into the fruits. और जब फ्रूट्स में कन्वर्ट हो जाता है तो जो भी फ्रूट्स हम लोग खाते हैं उस फ्रूट्स के अंदर हमें क्या मिलता है, उस फ्रूट्स के अंदर हमें सीड्स मिलता है। क्या मिलता है, सीड्स मिलता है। तो every fruits contain the seeds. हर एक फ्रूट के अंदर क्या होता है, सीड्स होता है। This fruit changes into the seeds, और यही सीड से plant क्या करता है, रिप्रोड्यूस करता है। और यही नहीं, कुछ plant के पास बहुत सारे सीड होते हैं। जैसे कुछ कुछ फ्रूट्स हम लोग खाते हैं तो एक ही फ्रूट के अंदर बहुत सारे सीड्स होते हैं, और कुछ कुछ फ्रूट हम लोग खाते हैं तो एक फ्रूट के अंदर बहुत सारे सीड नहीं होते हैं, एक फ्रूट के अंदर एक ही सीड होते हैं, है ना। जैसे हर एक फ्ला-, हर एक फ्रूट्स के अंदर सीड्स तो होते हैं, लेकिन कुछ फ्रूट के अंदर बहुत सारे सीड्स होते हैं और कुछ फ्रूट के अंदर सिर्फ एक ही सीड होता है। जैसे आप आम खाते हो तो आम के अंदर पाँच छः सीड्स नहीं ना मिलता है, आम के अंदर सिर्फ और सिर्फ एक ही सीड्स मिलता है। एट द सेम टाइम आप पपायाज खाते हो, पपीता खाते हो, तो पपीता के अंदर बहुत सारे सीड्स मिलते हैं। चलिए अगले स्लाइड में क्या है आपके लिए, अगले स्लाइड में आपके लिए दिखाया गया है यहाँ पे एक क्वेश्चन, क्वेश्चन, क्वेश्चन नहीं, यहाँ पे आपको दिखाया गया एग्जाम्पल। जैसे एग्जाम्पल देखिए, पपायाज का एग्जाम्पल देखिए, और देखो एग्जाम्पल एक एवोकाडो का दिया हुआ है। एवोकाडो के अंदर क्या है कि एक ही सीड्स है। उसी तरीके से अगर हम लोग देखें तो पपायाज के अंदर क्या है, बहुत सारे सीड्स है। तो हम लोग कहेंगे कि these are the fruits having many seeds and these are the fruits having only one seeds, है ना। चलिए तो अगले स्लाइड में आपके लिए एक क्वेश्चन है। वेरी गुड। अगले स्लाइड में क्या है, क्वेश्चन है। और क्वेश्चन क्या कह रहा है, तो क्वेश्चन ये कह रहा है कि राइट एनी 5 फ्रूट्स वेजिटेबल्स। अच्छा, 5 ऐसे फ्रूट्स और वेजी या फिर वेजिटेबल्स के भी नाम लिखने हैं जिसके पास एक सीड होता है, सिर्फ और सिर्फ एक ही सीड्स होता है। और 5 ऐसे फ्रूट्स और वेजिटेबल्स के मा-, नाम लिखने हैं जिसमें बहुत सारे सीड्स होते हैं। तो जल्दी से ये पाँच पाँच ऐसे फ्रूट्स और फ्रूट्स या वेजिटेबल्स जो भी आपको पता हो, पाँच पाँच ऐसे फ्रूट्स या वेजिटेबल्स का नाम लेकर के जल्दी से कमेंट बॉक्स में आप बताइए कि क्या आपको ये आता है या आपको ये नहीं आता है। अगर नहीं आता है तो फिर आप हमें व्हाट्सएप कीजिए या कमेंट कीजिए, तो फिर हम उसे नेक्स्ट वीडियोस में या फिर कमेंट सेक्शन में ही इसे ज़रूर बताएंगे, है ना। चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं। यहाँ पे क्या अगले स्लाइड में भी आपके लिए कुछ ना कुछ तो होगा ही, और अगले स्लाइड में आपके लिए है स्ट्रक्चर ऑफ ए सीड। चलिए हम लोग सीड के बारे में पढ़ रहे थे तो सीड का थोड़ा सा स्ट्रक्चर भी पढ़ लेते हैं कि सीड होता कैसे है। चलिए अगर आप एक चना का सीड ले लो, मैं एग्जांपल देता हूँ, पहले इसे समझाने से पहले आपको एक एग्जांपल देता हूँ, जनरल डेली लाइफ का एग्जांपल। आप क्या करो, एक चना का सीड ले लो, है ना, और उस चने के सीड में क्या करो कि उसे रात पर सोक कर दो। सोक करने का मतलब रात पर उसे फुला दो चने के सीड्स को, है ना। रात पर जब चना, चना का सीड फूल जाएगा तो सुबह में जब उस चने के सीड को तुम देखोगे तो आराम से उसके छिलका को तुम बाहर निकाल सकते हो, आउटर कवरिंग को तुम बाहर निकाल सकते हो, है ना। तो जो आउटर कवरिंग जिसे तुम बाहर निकाल रहे थे वो आउटर कवरिंग कभी ना कभी बहुत हार्ड था, हार्ड था ना, रात भर वो फूल गया तो वो सॉफ्ट हो गया वो आउटर कवरिंग, है ना। तो जो आउटर कवरिंग को तुम निकाल रहे हो उसी आउटर कवरिंग को हम लोग सीड कोट कहते हैं। क्या कहते हैं? सीड कोट। यानी कि सीड कोट उस पूरे सीड को बचाता है, सीड कोट उस पूरे सीड को प्रोटेक्ट करता है। वो सीड कोट वैसे तो बहुत हार्ड होता है, लेकिन जब उसे हम लोग पानी में सोक कर देते हैं, पानी में उसे फुला देते हैं, तो वो सीड कोट मुलायम हो जाता है, सीड कोट हल्का हो जाता है, है ना। चलिए सीड कोट तो पढ़ लिए, पर सीड कोट हम लोग एक लेयर हटाते हैं तो अंदर वाइट कलर का फ्लेसी पार्ट मिलता है जिसे हम लोग खा जाते हैं, है ना। तो जो वाइट कलर का फ्लेसी पार्ट मिला अंदर, उस फ्लेसी पार्ट को हम लोग कॉटिलेडन्स कहते हैं। क्या कहते हैं? कॉटिलेडन्स कहा जाता है। The fleshy parts of the seed after the after the seed coat, seed coat के बाद जो फ्लेसी पार्ट्स होता है उसे हम लोग कॉटिलेडन्स कहते हैं। क्या कहते हैं? कॉटिलेडन्स कहते हैं, है ना। और उसी कॉटिलेडन को, उस चने को तुम क्या करो, बीच से, अ, ये कर दो, बीच से काट दो उस चने के सीड्स को। बीच से जब उस चने के सीड्स को तुम काटोगे तो उसके बीच में तुमको एक छोटा सा ऐसा बेबी plant मिलेगा। आज ये करके देखना एक्सपेरिमेंट अपने घर में, आज रात में चना फूलने के लिए डाल दोगे और कल सुबह ये एक्सपेरिमेंट करके देखोगे और हमें बताओगे कि सर हमने सीड कोट को देखा, हमने कॉटिलेडन्स को देखा और हमने बेबी प्लांट्स को भी देखा जो बेबी प्लांट्स बाद में ग्रो करेगा। अच्छा, उसी बेबी plant, वही बेबी plant जो बीच में बेबी plant देख रहे हो ना, यही वाला बेबी plant पता है जब चना को ज़्यादा देर के लिए छोड़ दोगे तो यही वाला बेबी plant धीरे धीरे अपना एक रूट बाहर निकाल देता है, वाइट कलर का रूट चना से बाहर निकलता है, है ना, जिसे हम लोग कहते हैं अंकुरित चना। वो चना खाने से, अ, बहुत स्वास्थ्य के लिए लाभदायक होता है। तो डेली सुबह उठ करके कम से कम, अ, चना खाओ तो अपना स्वास्थ्य बनाओ, चना खाओ स्वास्थ्य बनाओ, है ना। चलिए, तो हमने देख लिया सीड कोट क्या होता है, हमने समझ लिया कॉटिलेडन्स क्या होता है, और हमने ये भी समझ लिया कि कॉटिलेडन्स को अगर तोड़ेंगे तो कॉटिलेडन्स के बिल्कुल बीच में हमें एक बेबी plant मिलेगा जिसे हम लोग एम्ब्रियो कहते हैं। जो बेबी plant होता है क्या कहते हैं हम लोग उसे, एम्ब्रियो कहते हैं। आगे के स्लाइड में आपके लिए क्या है देख लेते हैं। आगे के स्लाइड में, आगे के स्लाइड में आपके लिए डिफिनीशन है। डिफिनीशन ये है कि आपको सीड कोट अगर कोई पूछ देता है कि सीड कोट क्या होता है, आप उसे डिफाइन कीजिए, तो सीड कोट को आप डिफाइन कर सकते हो। सीड कोट क्या होता है, जो आउटर कवरिंग जिसे हम लोग हटा रहे थे, तो वही आउटर और हार्ड कवरिंग होता है। रात भर सोक कर दिए थे तब तो ये मुलायम हो गया था ना, नहीं तो ये होता कैसा, चना को अभी टच करोगे तो कैसा वो बिल्कुल हार्ड होगा। तो outer and hard covering of the seed, और वो सीड को क्या करता है, प्रोटेक्ट करता है। So outer and hard covering of a seed that protects it from being damage, damage होने से प्रोटेक्ट करता है, उसे हम लोग सीड कोट कहते हैं। क्या कहते हैं, सीड कोट। चलिए, सीड कोट के नीचे जो फ्लेसी पार्ट होता है व्हाइट कलर वाला, उसे हम लोग कॉटिलेडन्स कहते हैं, या फिर उसे सीड लीव्स भी कहा जाता है। कॉटिलेडन को और किस नाम से जानते हैं, तो सीड लीव्स के नाम से जानते हैं। सीड लीव्स या cotyledons both are the same thing, दोनों एक ही चीज होता है। अब देखो, after the seed coat, seed coat के बाद the soft and fleshy part of the seed, seed का जो फ्लेसी पार्ट होता है उसे, उसे हम लोग सीड लिप्स या कॉटिलेडन्स कहते हैं, सीड लिप्स या कॉटिलेडन्स कहते हैं। नेक्स्ट है हमारा एम्ब्रियो। एम्ब्रियो तो हमने बताया ही था कि जो बेबी plant है सीड के अंदर, कॉटिलेडन्स के अंदर जो बेबी plant है उसे उसी को हम लोग क्या कहते हैं, एम्ब्रियो कहते हैं। वही एम्ब्रियो धीरे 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 डेवलप करता है अपना रूट सिस्टम, फिर धीरे धीरे डेवलप करता है अपना शूट सिस्टम, तब जा करके एक छोटा सा बेबी plant वहां से ग्रो करता है, है ना। तो चलिए आगे देखते हैं कि आगे क्या है। आगे है, अच्छा चलो चलो चलो, जो सीड्स है ना, सीड्स दो तरीके का होता है। कॉटिलेडन्स, जैसे सीड होगा ना तो सीड का हम लोग जब कॉटिलेडन्स देखेंगे ना तो कॉटिलेडन दो तरीके का देखा जाएगा। जैसे एक चावल के सीड को तुम ले लो और चावल के सीड को तुम तोड़ो, तो क्या तुम उसे चावल के सीड को दो पार्ट में तोड़ सकते हो क्या? नहीं तोड़ सकते, है ना। लेकिन अगर वही हम लोग क्या करेंगे कि आलमंड का सीड्स ले लेंगे, जैसे ये आलमंड का सीड है तो आलमंड का सीड को हम लोग जब तोड़ेंगे तो वो टू पार्ट में, टू इक्वल पार्ट में क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा, है ना। वैसे अगर एक मेज का सीड ले लेंगे और मेज के सीड को तोड़ने की कोशिश करेंगे तो टू इक्वल पार्ट में डिवाइड नहीं होगा। But at the same time हम एक चना का सीड ले लेते हैं और उस चने के सीड को दो पार्ट में डिवाइड करने की कोशिश करें तो बहुत ईजिली हम लोग उसे डिवाइड कर सकते हैं, है ना। तो वैसे चीज़, वैसे सीड्स जिसके अंदर दो कॉटिलेडन्स होते हैं, यानी कि जब उसे तुम तोड़ो तो वो दो पार्ट में डिवाइड हो जाए, यानी कि उसके दो कॉटिलेडन्स इजीली दिख जाए हमें। तो वैसे सीड्स जिसके अंदर कॉटिलेडन्स दो पार्ट में होते हैं, जिसके अंदर दो कॉटिलेडन्स होते हैं, डाई का मतलब टू होता है, डाई का मतलब क्या होता है, टू। तो डाई कॉटिलेडन्स, हम।
यानी कि जिस सीड्स के अंदर दो कॉटिलेडन्स होंगे उसे डाइकॉटिलेडन सीड कहेंगे, और जिस सीड के अंदर एक कॉटिलेडन होंगे, मोनो का मतलब होता है वन, मोनो का मतलब क्या होता है वन। तो जिस सीड्स के अंदर सिर्फ और सिर्फ एक ही कॉटिलेडन्स होंगे, एक ही सीड लिप्स होगा, उसे हम लोग मोनोकॉटिलेडन्स कहते हैं। क्या कहते हैं? मोनोकॉटिलेडन्स। इसे हम लोग शॉर्ट में मोनोकॉट्स और डाइकॉट सीड भी कहते हैं। क्या कहते हैं? मोनोकॉट सीड और डाइकॉट सीड। मोनोकॉट सीड दो पार्ट में डिवाइड नहीं होते, उसमें सिर्फ और सिर्फ एक ही कॉटिलेडन होते हैं। डाइकॉट सीड दो पार्ट में डिवाइड हो जाता है, उसके अंदर दो कॉटिलेडन्स होता है। डाइकॉट सीड के एग्जाम्पल में हम लोग चना का एग्जाम्पल दे सकते हैं, मटर का एग्जाम्पल दे सकते हैं, आलमंड का एग्जाम्पल दे सकते हैं। मोनोकॉट सीड में हम लोग मेज का एग्जाम्पल दे सकते हैं, राइस का एग्जाम्पल दे सकते हैं, गेहूँ का एग्जाम्पल दे सकते हैं, दैट इज द वीट। इन सब चीज़ों का हम लोग एग्जाम्पल दे सकते हैं। तो आइए हम लोग आगे नेक्स्ट बात करते हैं सूट और रूट सिस्टम की। चलिए, अगर एक, अगर एक सीड डेवलप करेगा तो सीड का पहले क्या डेवलप करेगा बताओ? पहले रूट डेवलप करेगा या पहले सूट डेवलप करेगा? अच्छा, रूट किसे कहते हैं और सूट किसे कहते हैं? रूट जो होता है ग्राउंड के नीचे होता है, ये है root, this is root, this is root, this is root, है ना। ये सब के सब क्या है? रूट है। ये ग्राउंड के नीचे है, ग्राउंड के क्या है? नीचे है। वही चीज होता है हमारा सूट सिस्टम। सूट सिस्टम क्या होता है? ग्राउंड के ऊपर होता है। सूट सिस्टम क्या होता है? ग्राउंड के ऊपर होता है। समझ में आया ना? रूट सिस्टम किसे कहते हैं और सूट सिस्टम किसे कहते हैं? अच्छा ये बताओ, रूट सिस्टम पहले डेवलप करता है या सूट सिस्टम पहले डेवलप करता है? रूट या सूट? वेरी गुड, पहले रूट सिस्टम डेवलप करता है। साफ साफ यहाँ पे दिख रहा है सीड है और सीड पहले अपने रूट्स को डेवलप कर रहा है, फिर अपने सूट्स को डेवलप कर रहा है। पहले रूट डेवलप होता है तब सूट डेवलप होता है। पहले रूट जड़ खड़ा होगा तब ना जाकर के स्टीम खड़ा होगा। जब जड़ ही नहीं खड़ा होगा तो फिर स्टीम टिकेगा किस चीज़ पर, है ना? हवा में उड़ जाएगा फिर वो आंधी तूफान बन जाएगा, है ना। चलिए आगे हम लोग देखते हैं रूट और सूट सिस्टम तो समझ गए। रूट सिस्टम और सूट सिस्टम की थोड़ा सा डिफिनीशन भी देख लेते हैं। ये देखो ना, मोनोकॉट्स और डाइकॉट्स का भी डिफिनीशन यहाँ पे दे दिया गया। ये तो और आसान हो गया ना आपके लिए याद करने के लिए, है ना। तो याद कर लेना आज मोनोकॉट्स और डाइकॉटिलेडन सीड्स का डिफिनीशन, और नीचे एम्ब्रियो के भी टू पार्ट्स हैं, इन दोनों पार्ट्स को भी याद कर लोगे। मोनोकॉट सीड किसे कहते हैं? The seed the seeds that have only one seed leaves और one cotyledons, that is called monocot seeds. And the seeds that have two seed, not, not यहाँ पे सीड कोट नहीं होगा, क्या होगा? सीड लीव्स होगा। क्या होगा? सीड लीव्स होगा। सीड कोट गलती से लिखा गया, उसे सीड लीव्स कर लेना बाबू। क्या कर लोगे? सीड लीव्स कर लोगे। सीड लीव्स कॉटिलेडन को सीड लीव्स कहा जाता है, सीड कोट नहीं कहा जाता है ना। तो the seeds that have two seed leaves और कॉटिलेडन्स आर कॉल्ड डाइकॉटिलेडन सीड। जिस सीड में दो कॉटिलेडन्स होगा उसे डाइकॉटिलेडन, जिस सीड में एक कॉटिलेडन होगा उसे, उसे हम लोग मोनोकॉटिलेडन सीड कहेंगे, ठीक है ना। मोनोकॉटिलेडन के अंदर राइस, व्हीट, मेज आएगा। डाइकॉटिलेडन सीड के अंदर ग्राम, पीस और एलमंड्स आएंगे, ठीक है, समझ गए।
आइए अब हम लोग बात करते हैं एम्ब्रियो का। एम्ब्रियो के अंदर दो पार्ट होगा, एक पार्ट होता है रूट जो ग्राउंड के अंदर डेवलप करता है, दूसरा पार्ट होता है शूट जो ग्राउंड के ऊपर डेवलप करता है। इट डेवलप फर्स्ट, तो पहले कौन डेवलप करता है, तो it develop first during the germination. Germination के पहले समय पहले रूट डेवलप करता है और बाद में शूट डेवलप करता है। It develops later and grow above the ground, ये ग्राउंड के ऊपर जाता है शूट और it spreads under the ground, और रूट ग्राउंड के अंदर जाता है ना। ग्राउंड के अंदर वाला जो पार्ट है उसे रूट, ग्राउंड के ऊपर वाला जो पार्ट है उसे शूट। तो इतना चीज़ तो समझ गए होगे, बिल्कुल अच्छे से समझ गए होगे, है ना। और अगर नहीं समझे हो तो मैं तो कंटिन्यूअस बोलते रहूँगा, अगर नहीं समझे हो तो वापस से वीडियो को जाओ, स्लो मोशन में बिल्कुल कर लो, और स्लो मोशन जैसे मून वॉक करता हूँ ना, slow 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 slow, उसी तरीके से स्लो मोशन में वीडियो को देख लीजिए। बस आगे है germination ऑफ द सीड। मैं तो germination बताने जा रहा हूँ, आपको नहीं समझ में आप जाकर के पीछे से देखिए, और जिसको समझ में आ गया इधर पढ़ो germination, और आप वहाँ से वापस आकर के germination भी आपको कंप्लीट करना है। देखो germination क्या होता है, germination का मतलब होता है सीड का ग्रोथ करना, सीड का ग्रो करना, मतलब एक सीड से एक plant में ग्रो हो जाना germination कहलाता है, है ना। सीड से plant में ग्रो कर जाना germination कहलाता है। The growth of seed into seedling, seedling एक बेबी plant होता है, एक छोटा सा plant जो होता है ना उसे सीडलिंग कहते हैं। जैसे ये एक सीडलिंग है, ये एक सीडलिंग है, ठीक है ना। तो the growth of seed into seedlings, छोटे से सीडलिंग में सीड का ग्रोथ हो जाना germination कहलाता है। This is called germination. Germination is just the process in which a seeds grow into a seedling, एक सीड सीडलिंग में ग्रो करता है, ठीक है। अब देखो अंडर द फेवरेबल कंडीशन, जब भी एक सीड को फेवरेबल कंडीशन मिलता है, अब बात यहाँ पे फेवरेबल कंडीशन की क्यों हो रही है, क्योंकि हर एक सीड हर एक कंडीशन में नहीं ग्रो कर सकता। एक एप्पल के सीड को ठंडा कंडीशन चाहिए, कोल्डर रीजन चाहिए। अगर एक एप्पल के सीड को हम लोग क्या करते हैं कि बिहार में ग्रो करवाते हैं, तो क्या वो एप्पल का सीड बिहार में ग्रो करेगा? नहीं ग्रो करेगा, है ना। तो उसी तरीके से जब सीड को एक फेवरेबल कंडीशन मिलता है तो उस फेवरेबल कंडीशन में सीड क्या करता है, एक बेबी plant में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। और उसी बेबी plant को हम लोग सीडलिंग कहते हैं, ठीक है। तो सीड का सीडलिंग में कन्वर्ट होना कॉल्ड germination, और जो छोटे से बेबी प्लांट्स है उसे हम लोग सीडलिंग कहते हैं। क्लियर हुआ ये चीज़? आइए आगे हम लोग देखते हैं क्या होता है। आगे है condition related to the germination. अब देखिए कंडीशन क्या है, कैसे हम लोग आ, आ, कौन सा ऐसा ऐसा नेसेसरी चीज़ है जो कि germination में हेल्प करेगा। यानी कि अगर कोई सीड जर्मिनेट कर रहा है, अगर कोई सीड बेबी plant में ग्रो कर रहा है, तो किन किन फैक्टर्स पे डिपेंड करेगा, किन किन चीज़ों पे डिपेंड करेगा, है ना। अब जैसे हम लोग अभी एग्जांपल दे रहे थे, हम क्या करेंगे कि अगर सेब को वहाँ पे शिमला में ना उगा करके एक सेब के पेड़ को अगर हम लोग जम्मू एंड कश्मीर में ना उगा करके उसे चाहे कि बिहार में उगा दे, यूपी में उगा दे या फिर गोवा में उसे उगा दे, कोस्टल रीजन में ले जा करके, तो क्या कभी वहाँ पे सेब उगेगा? नहीं उगेगा। क्यों नहीं उगेगा? क्योंकि उसके सीड को फेवरेबल कंडीशन मिल ही नहीं रहा। तो क्या-क्या फेवरेबल कंडीशन चाहिए एक सीड के लिए? तो सबसे पहला चीज़ तो सीड के लिए जो फेवरेबल कंडीशन, सीड ही हेल्दी होना चाहिए। अगर सीड ही मरा हुआ होगा तो उसको ले जा करके तुम जम्मू कश्मीर में ले जा करके तुम समुद्र में रख दो, तुम पूरा ह्यूमस के अंदर उसे डुबा दो, अगर सीड मरा हुआ रहेगा तो ग्रो करेगा कभी? कभी नहीं ग्रो करेगा, ठीक है। तो सबसे पहला चीज़ कि जो सीड हम लोग ग्रो करवाने के लिए ले जा रहे हैं वो सीड हेल्दी होना चाहिए। सीड हेल्दी होगा तभी जाकर के वो बेबी plant में ग्रो करेगा। अगर सीड हेल्दी नहीं होगा तो बेबी plant में ग्रो नहीं करेगा। ऐसा नहीं है कि, अ, घर में चावल है तो चावल थोड़ा सा सड़ गया तो सड़ा हुआ चावल ले जा करके हम लोग खेत में डाल देंगे तो उसे नया plant ग्रो कर जाएगा। नहीं, चावल असली दाना, अच्छा दाना चावल का होगा तो उसे नए सीड्स ग्रो करेंगे। अगर असली ओरिजिनल चावल, चावल के दाना को तुम काट करके अगर तुम उसे ग्रो करवाने की कोशिश करोगे, ठीक है ना, अगर कोशिश करोगे कि मेज को टू पार्ट में डिवाइड कर देते हैं और उसके बाद उसे ग्राउंड में लगा देते हैं तो एक, एक सीड से दो मेज ग्रो कर जाएगा, तो ऐसे नहीं होगा। पूरा का पूरा एक कंप्लीट एक हेल्दी सीड आपको ग्राउंड के अंदर लगाना पड़ता है, तब जाकर के वो, वो सीड एक बेबी plant में कन्वर्ट होता है, ठीक है ना। तो सबसे पहले तो हमें जो चीज़ चाहिए वो नेचर ऑफ द सीड चाहिए। नेचर कैसा चाहिए? तो सीड एकदम हेल्दी होना चाहिए, हंड्रेड परसेंट फिट होना चाहिए सीड, ठीक है। दूसरी चीज़ सॉइल होना चाहिए। सॉइल जो होना चाहिए उस सीड के लिए परफेक्ट होना चाहिए। आपने पढ़ा होगा कि सॉइल भी अलग-अलग तरह के होते हैं, जैसे एलुवियल सॉइल, अलग-अलग तरह के सैंडी सॉइल है ना, क्ले सॉइल, अलग-अलग, there are different types of soil, अलग-अलग तरह के सॉइल हैं, ठीक है। तो सारा सॉइल हर एक plant के लिए बेटर नहीं होता है, हर एक सॉइल में सब plant नहीं होता है। तो जो सीड हम लोग लगा रहे हैं उस सीड के लिए सॉइल क्या होना चाहिए, बिल्कुल परफेक्ट होना चाहिए, है ना। और must have required minerals, और उस सॉइल के अंदर रिक्वायर्ड मिनरल्स, ह्यूमस, जो न्यूट्रिएंट्स उसे चाहिए वो न्यूट्रिएंट्स उस सॉइल के अंदर होना चाहिए, तभी जाकर के वहाँ पे सीड ग्रो करेगा। तीसरी चीज़ जो है वेदर कंडीशन वहाँ का होना चाहिए। ऐसा नहीं कि वहाँ पे बहुत ज़्यादा बारिश हो रहा हो, ऐसा नहीं कि वहाँ पे बहुत ज़्यादा बारिश हो ही नहीं रहा हो, पूरा धूप के धूप आ रहा हो, राजस्थान का कंडीशन है, ठीक है ना। तो इस टाइप का नहीं केसेस होना चाहिए। होना क्या चाहिए, seed should get right amount of water, उसे राइट अमाउंट में पानी भी मिले, राइट अमाउंट में उसे एयर भी मिलनी चाहिए, राइट अमाउंट में उसे लाइट भी मिलनी चाहिए और राइट अमाउंट में उसे वार्मथ यानी कि गर्मी भी मिलना चाहिए। ये सब के सब अगर राइट अमाउंट इक्वल अमाउंट में मिलता है तो सीड हंड्रेड परसेंट आपका सीड ग्रो कर जाएगा और बिल्कुल आपका उपज भी, फर्टिलिटी भी बहुत ज़्यादा होगा, यानी कि एक भी सीड आपका नहीं मरेगा। तो खेत से जो फर्टिलिटी होता है यानी कि आप ज़्यादा अनाज उगा पाओगे कम खेत के अंदर, है ना। ये सब चीज़ अगर मेंटेन कर लेते हैं, सारा फैक्टर्स अगर आप मेंटेन कर लेते हो तो, ठीक है। तो ये ये फैक्टर्स चाहिए था एक सॉइल को ग्रो करने के लिए, इसे लिख लीजिए, नोट डाउन कर लीजिए। आगे के स्लाइड में हम लोग देखते हैं कि आपके लिए क्या है। आगे के स्लाइड में कहता है स्टेजेज ऑफ germination. तो germination के बहुत सारे स्टेजेज हैं, यानी कि जर्मिनेट एक सीड डायरेक्ट नहीं कर जाता है। सीड को जर्मिनेट करने के लिए पहले एक रूट सिस्टम डेवलप करता है, फिर धीरे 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 उसका शूट सिस्टम डेवलप करता है, फिर बाद में एक छोटा सा पत्ता आता है, फिर वो जो मेन जो उसका सीड होता है उस सीड को यहाँ से नीचे गिरा देता है और यहाँ पे बिल्कुल क्या हो जाता है, एक पत्ता आता है, फिर यहाँ से वो फोटोसिंथेसिस करना स्टार्ट कर देता है। जब तक ये फोटोसिंथेसिस नहीं करता है तब तक इसका खाना जो होता है, जो सीड हम लोग लगाते हैं उस सीड के ही कॉटिलेडन को ये खाता है, ठीक है। प्लांट जब उसका लीव्स आ जाता है तो लीव्स में फिर प्लांट क्या करने लगता है, फोटोसिंथेसिस करने लगता है, ठीक है। और फोटोसिंथेसिस करने लगता है, जब उसका खाना खत्म हो जाता है तो लीव आ जाता है, तो लीफ के बाद फिर क्या करने लगता है, फोटोसिंथेसिस एक प्लांट करने लगता है। तो ये सब चीज़ स्टेजेस ऑफ germination है। स्टेजेस में यही दिखाना है कि पहले रूट आया, फिर उसके बाद शूट्स आया, इसी तरीके से चार पांच स्टेजेस दिखा देना germination का। ये फोटो हम जो बनाए हैं इस फोटो को क्या कर लोगे, ड्रॉ कर लोगे। मैंने इरेज कर दिया ताकि आप इसे इजीली ड्रॉ कर सकते हो। स्टेजेस अगर पूछेगा क्वेश्चन में तो स्टेजेस आराम से ड्रॉ कर सकते हो, ठीक है। आगे देखते हैं, आगे हमारा क्या है, growing plant from other parts of the plant. अब देखो प्लांट हम लोग प्लांट के अदर अदर पार्ट से प्लांट को हम लोग ग्रो करवा सकते हैं, ठीक है। जैसे हम लोग अगर स्टीम की बात करें तो स्टीम से ग्रो करने वाले प्लांट क्या है, रोज। हमने फोटो यहाँ पे लगा दिया, इसलिए लगा दिया क्योंकि बहुत सारे बच्चे कमेंट करते हैं कि सर हम तो रोज आज तक देखे ही नहीं है, गुलाब का फूल होता कैसा है सर, लंबा लंबा कैसा होता है गुलाब का फूल। तो इसलिए हमने क्या किया कि पहले ही फोटो लगा दिया कि देख लो, जितना गौर से देखना, वीडियो जूम करके देख लो, स्क्रीनशॉट ले लो, जो करना है कर लो, ठीक है। और हमने तीन तीन ही एग्जाम्पल इसलिए ऐड किया ताकि तीन एग्जाम्पल आप याद कर लो पूरा अच्छे से, नहीं तो क्या होता है कि दस एग्जाम्पल बताते हैं, दस एग्जाम्पल में से एक भी एग्जाम्पल आपको याद नहीं रहता है। तो उससे बेटर है कि तीन ही एग्जाम्पल बताएंगे, कम से कम तीन एग्जाम्पल आपको याद तो रहेगा, है ना। तो तीन ही एग्जाम्पल बता रहे हैं। स्टीम से ग्रो होने वाले प्लांट्स रोज हैं, रोज के स्टीम को काट करके लाओगे कैंची से, अपने घर के गमले में लगा दोगे तो वहाँ से एक नया रोज का प्लांट ग्रो कर जाएगा, ठीक है। उसी तरीके से हिबिस्कस होता है, अड़हुल का फूल जिसे कहते हैं, ये भी आपका, अ, स्टीम के थ्रू ही रिप्रोड्यूस करता है। और मनी प्लांट जो होता है, किसी घर में मनी प्लांट होगा तो उसका डाली वाली नोच नाच के लेके आ जाना, चुरा उरा के काट कूट के एकदम उखाड़ पुखाड़ के, ठीक है, और उसको ला करके अपने गमले में लगा देना, तो तुम्हारे घर के गमले में भी एक मनी प्लांट ग्रो कर जाएगा, है ना। तो मनी प्लांट भी क्या करता है कि स्टीम से ही ग्रो करता है। द सेम वे अगर रूट से देखते हैं कि रूट से ग्रो करने वाले कौन कौन से प्लांट हैं, तो रूट से ग्रो करने वाले जो प्लांट्स हैं वो है हमारा स्वीट पोटैटो। अलुआ खाए हो, सरस्वती पूजा जब होता है या फिर कोई भी पूजा जब होता है तो उसमें अलुआ प्रसादी के रूप में दिया जाता है, ठीक है। तो वही जो स्वीट पोटैटो यानी कि अलुआ होता है उसे हम लोग क्या करते हैं कि वो रूट के थ्रू डेवलप करता है। उसी तरीके से कैरेट यानी कि जो गाजर होता है, रेडिश, ये सब के सब क्या करते हैं, रूट से डेवलप करते हैं, ठीक। नेक्स्ट हमारा क्या, लीव्स के थ्रू। लीव्स के थ्रू ग्रो करने वाले कौन कौन से प्लांट्स हैं, तो लीव के थ्रू ग्रो करने वाले प्लांट्स है ब्रायोफाइलम। ब्रायोफाइलम के लीव में ही क्या होता है, बर्ड्स होता है छोटे छोटे, ठीक है। वो बर्ड्स ग्रो करता है और ग्रो करके नए प्लांट्स में कन्वर्ट हो जाता है। एलोवेरा, एलोवेरा में तुम्हें स्टीम दिखता ही नहीं, खाली पत्ते दिखता है हमको उसके अंदर। तो एलोवेरा का पत्ता काट करके लाओगे अपने गमले में लगा दोगे तो नया एलोवेरा आ जाएगा। तो एलोवेरा लीव से ग्रो करता है। उसी तरीके से स्नेक प्लांट, बहुत लोगों ने स्नेक प्लांट देखा भी होगा, अपने गमला वमला में लगाता भी है बहुत लोग, है ना। तो स्नेक प्लांट का भी में भी सिर्फ और सिर्फ पत्ता ही होता, तो उससे स्नेक प्लांट को भी लेकर क्या आओगे, उसके पत्ते को लगा दोगे तो एक नया स्नेक प्लांट आ जाएगा।
चलो तो ऑलरेडी 25-30 मिनट तो पढ़ लिया आप लोग, आज आज का कोटा पूरा हो गया। हम कहते हैं कि मेरे साथ आप आधा घंटे का टाइम दीजिए, आधे घंटे में आपको बेस्ट बना दूंगा। देखते हैं कि आगे के स्लाइड में है क्या। जा खत्म ही हो गया आगे के स्लाइड में, अब तो आपके लिए कुछ है ही नहीं। चलो ठीक है, thank you for watching this video. अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। और कुछ छूट रहा होगा तो अपने आप से समझ लेना कि क्या बोलना है मैं, ठीक है। तो thanks for watching this video, bye. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए वेट करिए, बाय।